सभी महानुभावों को मेरा सादर जय जिनेंद्र। और आज हम 109 नंबर के श्लोक को पढ़ने वाले हैं। और इस श्लोक में प्रोषधोपवास का लक्षण बताया गया है, अर्थात प्रोषधोपवास कहते किसे हैं। तो आप सोच रहे होंगे कि प्रोषधोपवास की चर्चा खत्म हो गई, होने वाली है, और अब परिभाषा बताई जा रही है। तो ये आचार्य जाने, है ना, कि उनके मन में क्या कैसा था। उन्होंने पहले उपवास की परिभाषा तो बताई है, लेकिन प्रोषधोपवास क्या कहलाता है ये अब बता रहे हैं। तो चलिए आज इस श्लोक में हम पढ़ते हैं। तो पहले उच्चारण कर लेते हैं, इसके बाद अर्थ देखेंगे। चतुराहार विसर्जन, चतुराहार विसर्जन मुपवासः प्रोषधः सकृद्भुक्तिः। चतुराहार विसर्जन मुपवासः प्रोषधः सकृद्भुक्तिः स प्रोषधोपवासो यदुपोष्यारंभमाचरति। स प्रोषधोपवासो यदुपोष्यारंभ माचरति, माचरति। ठीक है, पूरा एक बार में पढ़ते हैं। चतुराहार विसर्जन मुपवासः प्रोषधः सकृद् भुक्तिः सप्रोषधोपवासो सप्रोषधोपवासो यदुपोष्यारंभमाचरति। ठीक है, क्या कहते हैं इसमें? इसमें कहते हैं कि चतुराहार विसर्जन, चार प्रकार के आहार जो बताए थे, है ना, खाद्य स्वाद लेह पेय, वो प्रकार से, और जो समंतभद्र स्वामी ने जो बताए हैं अन्न पान लेह और पेय, तो इस प्रकार से भी जो चार प्रकार के आहार हैं उनका विसर्जन करना अर्थात त्याग करना, है ना। तो त्याग करके उपवासः प्रोषधः, तो चार प्रकार के आहार का त्याग करना उपवासः, उपवास कहलाता है। ये पहले भी बताया जा चुका है, ठीक है, जब परिभाषा बताई थी, है ना। तो अन्न का मतलब दाल रोटी आदि, जितनी हम दाल रोटी और जो भी अन्न की चीज़ें हैं वो।
और पान का मतलब पानी, दूध, मीठा और ठंडा इत्यादि, छाछ वगैरह, ये पान में आ जाएगा। खाद्य में आएगा लड्डू, सेव, जो अपन मिष्ठान्न बनाते हैं, है ना, मिठाई, बर्फ़ी, है ना, नाश्ता जिसे हम कह सकते हैं, जो जो पेट भरने से ज़्यादा स्वाद उनका इम्पोर्टेंट रहता है है ना, डिश अलग अलग प्रकार की, वो सब खाद्य में आ जाएंगी। और लेह, अन्नपान, खाद्य और लेह, लेह में रबड़ी, चाशनी, चटनी इत्यादि जो गाढ़ी चीज़ें होती हैं वो आ जाएंगी। तो इन चारों प्रकार के आहार का त्याग करना उपवास है, ये यहाँ पर बता दिया। फिर अब चूंकि प्रोषधोपवास में दो शब्द हैं, प्रोषध प्लस उपवास, तो उपवास की परिभाषा बता दी और प्रोषध क्या है, तो सकृत भुक्ति ही। सकृत भुक्ति का मतलब है एक बार भुक्ति मतलब भोजन करना, एक बार खाना, सकृत मतलब एक बार, ठीक। तो एक बार खाने का नाम प्रोषध है। अब दोनों को जोड़ दिया प्रोषधोपवास, तो हो गया सप्रोषधोपवासो, उसे प्रोषधोपवास कहते हैं, ठीक। उपवास और प्रोषध। यत उपोष्यारंभम आचरति, यत, यत मतलब य, यद है ना जो, यहाँ से यत निकलेगा बाहर, फिर निकलेगा उपोष्य। यत मतलब जो, उपोष्य अर्थात उपवास करके। कैसे? यत का मतलब यहाँ पर प्रोषध पूर्वक, मतलब पहले प्रोषध आएगा, जैसे प्रोषध और उपवास दो शब्द हैं, तो पहले प्रोषध करना है अर्थात एक बार भोजन, मतलब एक दिन पहले, पर्व के एक दिन पहले प्रोषध करना है, फिर पर्व के दिन उपवास करना है, उपोष्य उपवास करके फिर आरंभम आचरति। आरंभ का मतलब फिर से यहाँ पर एक, तो हमने पिछले श्लोक में इसकी परिभाषा बता ही दी थी, है ना, वो वही यहीं पर परिभाषा यहाँ पर बताई गई है कि क्या करना है। सबसे पहले पर्व के एक दिन पहले एकासन, फिर पर्व के दिन उपवास, फिर अगले दिन फिर से एकासन, तो वो हमारा क्या कहलाएगा, प्रोषधोपवास। ठीक है, इसको थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ लेते हैं, विशेष अर्थ में कुछ नई बात है उनको पढ़ लेते हैं।
कि विशेषार्थ में कहा है कि श्री समंतभद्र स्वामी प्रोषधोपवास का लक्षण इस परिच्छेद के सोलहवें श्लोक में लिख चुके हैं। पहले उन्होंने परिभाषा बताई थी जब जब चैप्टर चालू किया था प्रोषधोपवास का। उसके बाद दो श्लोकों में उपवास के दिन करने योग्य तथा ना करने योग्य क्रियाओं का वर्णन किया। अब इस श्लोक में पुनः उपवास, प्रोषध और प्रोषधोपवास का लक्षण लिखा है, जो कि पुनरुक्त सा प्रतीत होता है। पुनरुक्त मतलब जैसे दोबारा वही चीज़ रिपीट करी गई हो। लेकिन यहाँ पर उपवास का लक्षण तो वही है जो पहले है सोलहवें श्लोक में, लेकिन प्रोषध का लक्षण अतिरिक्त लिखा है। तो प्रोषध का लक्षण अलग से बताया है। प्रोषधों के साथ जो उपवास होगा उसे प्रोषधोपवास कहेंगे। अन्य ग्रंथों में प्रोषध का अर्थ पर्व अष्टमी चतुर्दशी लिखा है। अन्य ग्रंथ यदि हम पढ़ेंगे तो उनमें प्रोषध का मतलब पर्व का दिन कहा है, है ना। तो उससे हो जाता है कि पर्व के दिन उपवास करना वो प्रोषधोपवास हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर प्रोषध का अर्थ एकासन दिया है। तो अतः पर्व के दिन किया हुआ उपवास प्रोषधोपवास कहलाता है अन्य ग्रंथ के अनुसार, ठीक है। करना अन्य ग्रंथों में नहीं बताया है, लेकिन यहाँ इस श्लोक में श्लोक में धारणा और पारणा के दिन एकासन की चर्चा की गई है। जान पड़ता है समंतभद्र स्वामी ने इस श्लोक में किसी अन्य मान्यता मान्यता का उल्लेख किया है। धारणा के दिन एकासन करने की चर्चा तो पुरुषा सिद्धि उपाय में अमृतचंद स्वामी ने भी की है। धारणा के दिन एकासन करना मतलब एक दिन पहले एकासन करना, ये तो अमृतचंद स्वामी ने पुरुषा सिद्धि उपाय में भी कहा है। तो उन्होंने सो प्रोषधोपवास के सोलह प्रहरों का पहर, सोलह पहर का विवरण देते हुए लिखा है कि उपवास के पूर्व दिन मध्याह्न का भोजन करने के बाद उपवास का नियम लेकर एकांत वसतिका में चला जाना चाहिए। ठीक है, एक दिन पहले एकासन करो, बारह बजे, दस बजे, ग्यारह बजे, जितने बजे भी करना, और बारह के पहले हो जाना चाहिए, ज़्यादा देर नहीं, और फिर वहीं से उपवास का नियम ले लेना चाहिए। ठीक, और फिर क्या होगा कि इस संदर्भ में उन्होंने तृतीय दिन के मध्याह्न तक कार्य का विवरण दिया है। और उन्होंने कैसा कहा कि एक दिन पहले आप दोपहर तक भोजन इत्यादि करके निवृत्त हो जाएं, उपवास का नियम ले लें, और वह एक दिन आप एक दिन पहले आपका एकासन हो जाएगा और उसके बाद कुछ नहीं। ठीक, तो उस दिन एकासन हो गया। फिर अगला दिन पर्व का होगा, उस दिन निर्जल पूरा उपवास चलेगा। फिर तीसरा दिन आएगा पर्व के अगले दिन, वहाँ पर दोपहर तक आपको कुछ भी नहीं भोजन पानी करना है, दोपहर को ही आपको आहार ग्रहण करना है। तो क्या हो जाएगा कि इधर एक दिन पहले का आधा दिन आते हैं जहाँ पर आपको अन्न जल का त्याग रहता है, ठीक। लेकिन उन्होंने ये नहीं कहा कि तीसरे दिन जो पर्व के अगले दिन है उसके आधे दिन के बाद यदि आपने भोजन किया है तो फिर उस दिन शाम को भी कोई कर सकता है कि नहीं कर सकता, है ना। आधे दिन तक तो कुछ नहीं लेना है, लेकिन उसके बाद क्या करना है ऐसा कोई उल्लेख वहाँ पर नहीं है। अर्थात अगले दिन एकासन करना है या नहीं करना, इसका स्पष्ट उल्लेख नहीं कहा है। तो यही यहाँ पर कहा है कि इससे सिद्ध होता है कि धारणा के दिन एकासन किया जाता है, परंतु पारणा के दिन एकासन की चर्चा अन्यत्र देखने में नहीं आई। इस श्लोक में भी आरंभ का अर्थ संस्कृत टीकाकार ने सकृत भुक्ति किया है। जो आरंभ शब्द आया है, है ना, उपोष्यारंभ माचरति, तो उसमें जो आरंभ शब्द आया है, सॉरी, ये जो हम आपको बता देते हैं, ये आरंभ, यहाँ पर आरंभ का शब्द सकृत भुक्ति दिया है, अर्थात एक बार भोजन करना, लेकिन ये तो इसका अर्थ होता ही नहीं है। तो यही यहाँ पर बात प्रश्न किया गया है कि ऐसा क्यों किया गया है ना। आरंभ का अर्थ सकृत भुक्ति कैसे हो गया, यह बुद्धि में नहीं आता। आरंभ का अर्थ तो आरंभ ही है, अर्थात जो घर गृहस्थी के काम या व्यापार बिजनेस के काम है वो सब आरंभ है। तो उपवास के पूर्व दिन मध्याह्न के भोजन के बाद उपवास का नियम लेकर मुक्त समस्तारंभ हुआ था। अब सोलह प्रहर के बाद वह आरंभ गृहस्थी के अन्य कार्य करने के लिए स्वतंत्र हो जाता है। अगले दिन वह दोपहर के बाद वह फ्री हो जाएगा। वर्तमान में उपवास के तीन रूप प्रचलित हैं, सोलह पहर का, बारह पहर का और आठ पहर का। तो ये तीन प्रकार के उपवास है, सोलह पहर, बारह पहर और आठ पहर। सोलह पहर का उपवास पूर्व दिन मध्याह्न भोजन के बाद शुरू होता है और तृतीय दिन तक दोपहर तक चलता है, ठीक है। और बारह पहर का जो उपवास है वह पूर्व दिन शाम के भोजन के बाद शुरू होता है और तृतीय दिन सूर्योदय तक चलता है। और जो आठ पहर का उपवास है वह सूर्योदय के समय से लेकर आगामी सूर्योदय दिन तक चलता है। इस प्रकार से यह उपवास की चर्चा यहाँ पर करी गई है। तो चलिए आज की इस क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। जय जिनेंद्र।